पवन सिंग का वो गाना जो अकेले पंजाबी इंडस्ट्री पे भारी है जी हाँ गाने के बामले में पंजाबी इंडस्ट्री कितनी रिच है ये तो आप अगर यूटूब पे सर्च करेंगे तो आपको व्यूज देखकर ही पता चल जाएगा लेकिन अगर इन सब सारे गानों का कोई बाप है तो पवन सिंग का सिर्फ एक गाना जी हाँ वो गाना जिसने पवन सिंग को रातो राज सुपस्टार बनाया देश नहीं विदेश में भी ये गाना पूरी सिद्दत के साथ बताया जाता है जी हाँ पूरी सिद्दत के साथ ब कि इस गाने के बगेर तो हर पाठी मैफिल शादी सब कुछ अधूरी लगती है हम बात कर रहे हैं किसी और गाने की नहीं एवर ग्रीन उस गाने की जिसके चलते आज पवन सिंग का नाम बच्चे बच्चे की जुबान पर है जी हां इस गाने से जुड़ी एक बात हम आज के लिए नजाने कितनी बार डिरेक्टर और प्रिडूसर ने इस गाने के ओनर से बात की आपको इस गाने से जुड़ी एक बात बता दे इस गाने को बॉलिवुड में फिल्माने के लिए नजाने कितनी बार कितने डिरेक्टर और प्रिडूसर ने अप्रोच किया लेकिन इ किसी भी बॉलीवूड फिल्मों में चांस नहीं दिया गया फिल्माए जाने का जी हाँ जिस तरह से आप देखते हैं कि बॉलीवूड में किस तरह रिमेक का दौर चलता है पंजाबी गानों का दौर चलता है वैसे ही ठीक इस गाने के लिए कई डिरेक्टर और प्रोडूसर चाहा कि ये एवर ग्रीन गाना सुपर हिट गाना उनकी फिल्म का हाइलाइट बने लेकिन ये गाना क्यों किसी फिल्म में नहीं आया अब तक बॉली वुड के किसी भी क्योंकि इसकी जो लोक प्रियता है आज इस गाने को रिलीज हुए एट लिस बारा से तेरा साल हो चुके हैं लेकिन इस गाने का तोड किसी के पास नहीं है जी हाँ इस गाने से बढ़कर गाना अभी तक कोई नहीं आया है और तो और इस गाने की जो लागत लगी थी बहुत ही कम लागत लगी थी यनि इसे बनाने में बड़े ही कमपैसेव लेकिन इसे भाई इस गाने से जुड़े सभी लोग आज अपने कैरियर के शिर्स पर बैठे हैं और अकेला ये गाना जिस म्यूजिक कमपनी के पास है इसलिए ये गाना आज भी हर रिजनल जितने भी सिनेमा है उनकी हर गानों से सबसे पवन सिंग का नाम अगर बच्चा बच्चा जानता है तो इस गाने से जानता है हाँ पवन सिंग ने कई हिट्स भले ही दिये हैं अपने करियर में लेकिन सारे हिट्स इस गाने के बाद आ हुआ हुआ है